स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel DOP exam पर, यानी डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट एग्जाम पर। आज हमारे gds to mts exam की क्लास एट्थ है और हमारी लास्ट क्लास है, जिसमें हम दो टॉपिक सोल्व करेंगे, ऑफिशियल पोस्टल आर्टिकल और प्रोहिबिटेड आर्टिकल। इसके बाद हमारी po guide part 1 जो आपकी खत्म हो चुकी है। इसके बाद दोस्तों हम volume5 उसकी थ्योरी और जितने महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं वह उसके जितना भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं वो सभी भी सोल्व करेंगे। तो चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके पास में दिए गए रेड बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी नया नोटिफिकेशन आए सबसे पहले आपके पास आए। हमारा पहला टॉपिक है official postal article. Official postal article क्या होते हैं? ये वे आर्टिकल है जिन्हें किसी सरकारी कार्यालय या जिन्हें परमिशन दी गई है जो सर्विस स्टाम्प लगाकर पोस्ट करते हैं। यानी जो भी सरकारी डिपार्टमेंट होते हैं उनके द्वारा जो पोस्ट ऑफिस में बुक कराने के लिए आर्टिकल आते हैं वह हमारे ऑफिशियल पोस्टल आर्टिकल होते हैं, जिन पर जो आपके सर्विस स्टाम्प है, सरकारी टिकट वो लगी रहती है और लेफ्ट साइड नीचे कॉर्नर में उनकी मोहर भी लगी रहती है और उनके ऊपर क्या लिखा होता है, ओ आई जी एस। ओ आई जी एस की फुल फॉर्म क्या होती है? ऑन इंडिया गवर्नमेंट सर्विस। आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है और पूछा भी गया है आपको एग्जाम में। इनमें अन्य आर्टिकल की तरह आर्टिकल के ट्रांसमिशन में रेट व कंडीशन समान रहते हैं। यानी इसमें जो प्राइवेट आर्टिकल होते हैं आपके, जो भी किसी व्यक्ति के जो गवर्नमेंट सर्वेंट में नहीं है या ऑफिशियल आर्टिकल नहीं है उनके और जो ऑफिशियल आर्टिकल होते हैं उनके दोनों आर्टिकलों में जो भी रेट लगती है उनमें कोई अंतर नहीं रहता, उनकी रेट और कंडीशन सेम रहती है। जिनके अंतर्गत ऐसी गई वस्तु की रजिस्ट्री, बीमा, वीपी, मूल्य देय रूप में भेजा जाना निर्धारित है। ये सभी नियत उन्हीं श्रेणियों की सरकारी डाक वस्तु के बारे में भी लागू होंगे। क्लास 145 के अनुसार, क्लोज 145 के अनुसार पार्सल में एक से अधिक पत्र के रूप में लिखित संदेश या व्यक्तिगत संदेश नहीं होने चाहिए। यह भी आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कौन से आर्टिकल है जिनमें एक से अधिक पत्र के रूप में लिखित संदेश या व्यक्तिगत संदेश नहीं होने चाहिए, तो किसमें, पार्सल में। परंतु यह शर्त सरकारी पार्सल पर लागू नहीं होगी, परंतु यह शर्त सरकारी पार्सल पर लागू नहीं होगी। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ सकता है। लेकिन जिनमें कार्यालय की फाइलें होती है इनके अलावा अन्य कंडीशन सेम रहेगी, परंतु इसमें भी पहले के ऑफिस में जितने कम्युनिकेशन ऐड कर दिए गए हैं वही रहेंगे। बुकिंग टाइम या डिस्पैच टाइम अन्य कम्युनिकेशन ऐड करना अलाउड नहीं है, यानी आपने जो एक बार डाल दिया उसमें वही रहेगा, यानी कि आप बुकिंग करते टाइम उसमें आप कुछ और ऐड करना चाहो वो नहीं होगा। वे सरकारी डाक जो सरकारी कर्मचारियों द्वारा भेजी गई है, जो सरकारी टिकट यानी सर्विस स्टाम्प का उपयोग करने हेतु प्राधिकृत है, उन पर on India government service O I G S लिखा होना चाहिए, जैसा मैंने अभी आपको ऊपर बताया भी था।
और सरकारी कार्यालयों के अलावा जो सर्विस स्टाम्प के लिए ऑथोराइज है उन्हें ऑन सर्विस यानी सरकारी सेवार्थ लिखना आवश्यक है। अगर ओ आई जी एस की जगह ऑन सर्विस भी लिखा है तो भी चलेगा। जो सरकारी कार्यालय के अलावा है जिन्हें वो ऑथोराइज है। यदि जो सर्विस पोस्ट कार्ड है, कौन से है? सर्विस पोस्ट कार्ड जिन पर इम्बोज स्टाम्प लगे हुए। इम्बोज स्टाम्प क्या होता है, जैसे मैंने भी आपको बताया भी था, जो आपके एनवलप होता है उसमें ऑलरेडी टिकट लगे हुए आते हैं। जैसे हमारे पोस्ट ऑफिस में भी जो आपके पाँच रुपये का एनवलप आता है उस पर पाँच रुपये की टिकट लगी हुई होती है, वो आपका इम्बोज इम्बोज वाला आर्टिकल है। या फिर जो आपके पोस्ट कार्ड आता है उस पर भी आपके पचास पैसे का टिकट लगा हुआ आता है। इसलिए सरकारी कर्मचारी जो शासकीय डाक टिकट उपयोग करने के लिए प्राधिकृत है और डाक वस्तु पर ओ आई जी एस लिखने के लिए प्राधिकृत है, तो ऐसे कर्मचारी की पद की मोहर और हस्ताक्षर डाक वस्तु बाएं कोने में होनी चाहिए। तो आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो भी इसके लिए ऑथराइज है, जो भी सरकारी कर्मचारी या शासकीय डाक टिकट उपयोग करने के लिए प्राधिकृत है और डाक वस्तु पर ओ आई जी एस लिखने के लिए प्राधिकृत है, तो ऐसे कर्मचारी की पद की मोहर और हस्ताक्षर कहाँ पे होंगे? जो कि डाक वस्तु है उसके बाएं कोने में, आपके लेफ्ट हैंड कॉर्नर में, left hand left hand down corner में। जिस डाक वस्तु पर, यानी दोस्तों जैसा ये है आपका ये आर्टिकल है, तो आपको लेफ्ट हैंड कॉर्नर है, यहाँ पे उसकी मोहर आएगी और उस पर हस्ताक्षर होंगे, डेजिग्नेशन क्या है वो भी होगी। जिस डाक वस्तु पर निर्धारित अभिलेख के समर्थन में प्रेषक के हस्ताक्षर मोहर नहीं होंगे और उस पर यदि सरकारी डाक टिकट चिपकाए गए या अंकित किए गए हो या उस पर मोहर लगाने वाली मशीन की छाप लगाई गई हो, तो ऐसी डाक वस्तु को डाकघर डाकघर के अदायगी के लिए मान्य नहीं होगा। केवल सरकारी गजट जो बहुत बहुतायत में छपते हैं उन पर मोहर लगाने से की छूट दी गई है, उस पर हस्ताक्षर करने की आवश्यकता नहीं हो। यदि किसी के कम आर्टिकल आते हैं तो उन पर जो आपकी मोहर लगती है उन पर साइन भी होने ज़रूरी है। यदि जो गजट में आते हैं, जो आपके बुल्क में आते हैं, उन पर मोहर की ज़रूरत नहीं है, सॉरी साइन साइन की ज़रूरत नहीं है। अगर उन पर मोहर भी लगा दी जाए तो भी चलेगा। वितरण या पुनः प्रेषण के लिए किसी डाक वस्तु पर यदि भारत सरकार सेवार्थ या सरकारी अभिलेख लिखा हुआ है तो वह प्राप्तकर्ता के सरकारी पदनाम जवाब दिया हो द्वारा नियंत्रित होगी। यदि सरकारी डाक पर डाकभार अनपेड इनसफिशिएंटली पेड हो, ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, महत्वपूर्ण है, आपके एग्जाम में पहले भी आया हुआ है। यदि कोई unpaid post card, letter card, letter या पैकेट प्रीपेड रेट से डाक टिकट लगेंगे, यानी जितने भी आपके यदि कोई अनपेड है तो जिसमें जितने की टिकट लगेगी उतने के ही लगेंगे। यदि किसी रजिस्ट्री एनवलप है उस पर टिकट नहीं लगे हुए हैं, यदि उस पर बाईस रुपये के लगते हैं तो बाईस रुपये के ही लगेंगे। यदि कोई आर्टिकल जैसे आपका रजिस्ट्री है उस पर पहले से दस रुपये के टिकट लगे हुए हैं, जितने भी उसमें टिकट बच रहे उतने की लगेंगे, कोई भी डबल चार्ज नहीं लगेगा।
यदि आधे अधूरे डाक टिकट बार हो तो जो भी अंतर है वही लिया जाएगा। पार्सल के अलावा, ये क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, आया हुआ भी है। पार्सल के अलावा अन्य डाक पर डाक टिकट लगाना जरूरी नहीं है, क्योंकि इनका डाक बार सामने वाला रिसीवर द्वारा दे दिया जाएगा। आप सभी आर्टिकल जैसे आपका स्पीड पोस्ट रजिस्ट्री होते हैं, इन पे आप जो भी अगर अनपेड नहीं करते हैं, रिसीवर को देना पड़े डाक टिकट या जो भी भार है वो तो रिसीवर दे सकता है, लेकिन जो आपका पार्सल है उसका प्री पेमेंट और पोस्टेज ज़रूरी है। पार्सल को आप बिना अधूरे डाक टिकट के नहीं भेज सकते। किसी सरकारी डाक वस्तु पर डाक भार या अन्य चार्ज केवल सरकारी टिकटों या मोहर लगाने वाली मशीन की छाप द्वारा होना चाहिए। ये भी आपके क्वेश्चन में एग्जाम में आ सकता है। किसी सरकारी डाक वस्तु पर डाक भार या अन्य चार्ज केवल सरकारी टिकटों या मोहर लगाने वाली मशीन के छाप द्वारा ही होना चाहिए। यदि किसी डाक पर सरकारी टिकट की बजाय साधारण टिकट का उपयोग किया गया हो तो उस डाक वस्तु को डाकघर द्वारा सरकारी डाक वस्तु के रूप में मान्य किया जाएगा। यदि ऐसी प्रक्रिया बार बार होती है तो सर्किल अध्यक्ष में ध्यान में लाया जाएगी। दोस्तों किसको बताया जाएगा? सर्किल अध्यक्ष सीपीएमजी को। पोस्टेज ड्यू आर्टिकल वे वस्तुएं जिन पर देय डाकघर की राशि लिखी हो, यानी जिस आर्टिकल ऊपर लिखा हो कि भाई जो भी इसकी राशि है वो रिसीवर दिया जाएगी, रिसीवर द्वारा दिया जाएगा, और जिन्हें विभागीय अखबार या भारत सरकार के सेवार्थ या सरकारी सेवार्थ अभिलेख के अंतर्गत वितरण किया गया हो तो उन पर पोस्टमास्टर के हस्ताक्षर होंगे या अन्य अधिकारी के हस्ताक्षर होंगे जो कि इस बारे में वितरण डाकघर के सर्कल अध्यक्ष द्वारा प्राधिकृत हो। ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इस पर हस्ताक्षर किसके होंगे, या तो पोस्टमास्टर के होंगे या जो भी सरकार सरकार ने सर्कल अध्यक्ष द्वारा किसी को ऑथोराइज कर रखा हो उसके। यदि अंकों में लिखी गई रकम में कोई परिवर्तन करना हो तो देय रकम को शब्दों में यानी वर्ड्स में लिखा जाएगा और पोस्टमास्टर या अन्य अधिकारी के द्वारा पूरे हस्ताक्षर द्वारा सत्यापित किया जाएगा यदि उसमें कुछ चेंजेस करना हो तो। सरकारी अधिकारी की ऐसी डाक वस्तुएं जिन पर प्रेषक के पूरे हस्ताक्षर हो और उन पर देय डाकभर डाकभर यदि कोई हो तो चुकाना होगा। ऐसी वस्तु के डाकभर के रूप में सरकारी टिकट को स्वीकार नहीं किया जाएगा, ये भी दोस्तों याद रखना। अब आता है आपका कैंप आर्टिकल और स्पेशल बैग। दोस्तों क्या होते हैं आपके कैंप आर्टिकल और जो शिविर थैले ये क्या होते हैं? ये दोस्तों ये वो होते हैं जो आपके जितने बड़े अधिकारी होते हैं, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या किसी टूर पर गए होते हैं तो उनकी डाक किस तरह उन तक पहुंचाई जाती है। पहला क्वेश्चन आपको एग्जाम पूछा जा सकता है, आपके कैंप आर्टिकल और स्पेशल बैग कौन से क्लोज में आते हैं या आपके 205 में।
ये याद रखना। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या केंद्रीय सरकार के मंत्री या सरकारी उच्च अधिकारियों की सुविधा की दृष्टि से जब वे दौरे पर हो या उनके मुख्यालय बदल गए हो तो सरकारी जहां भी हो पत्र डाक की पूर्व दत्त यानी फुल प्रीपेड बीमा शुदा अंतर्देशीय शिविर वस्तुएं जैसे inland letter, registered and unregistered letter, post card, newspaper and book and pattern packet, चाहे सरकारी हो या व्यक्तिगत, जो शिविर के पते पर डाकनगर पोस्ट टाउन का नाम दिए बिना ही भेजी गई हो तो डाकघर उन शिविरों तक डाक पहुंचाता है। जो भी अधिकारियों की डाक होती है उनको कैंप बैग द्वारा पहुंचाया जाता है। इस प्रकार की वस्तुएं प्रत्येक अधिकारी के लिए विशेष थैले में तब तक रखी जाती है जब तक कि वह अधिकारी अपने कार्यालय मुख्यालय में अनुपस्थित नहीं है। दोस्तों जो ये अधिकारी होती है इनकी जो डाक होती है वो रीडायरेक्ट नहीं होती, ना ही हम खोल के देख सकते हैं कि डाक में क्या होता है। इनको तब तक रखनी पड़ेगी जब तक वह अनुपस्थित है, अन्यथा उन वस्तुओं को साधारण तरीके से बाहर के पते पर भी भेजी गई हो वितरित कर दी जाती है यदि वह अपने हेडक्वार्टर में हो तो। यदि वह अधिकारी अपने हेडक्वार्टर में होते हैं तो उन्हें सामान्य तरीके से डाक वितरित की जाती है और यदि वह टूर पर हो तो कैंप बैग के स्पेशल बैग द्वारा की जाती है। एक रजिस्ट्री सूची, ये भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है। जो आपका ये स्पेशल बैग होता है उसमें कौन सी लिस्ट होती है, ये आपकी रजिस्टर लिस्ट होती है, रजिस्ट्री सूची बोलते हैं उसको हिंदी में। जो भी थैले में रजिस्ट्री वस्तुएं होती है उसमें उनका विवरण होता है। ये भी पूछा जा सकता है कि रजिस्ट्री जो आपकी ये रजिस्ट्री लिस्ट होती है उसमें किसका विवरण होता है। रजिस्ट्री वस्तु का मिलान रजिस्ट्री लिस्ट में साथ होना चाहिए। इसके बाद रजिस्ट्री वस्तु के प्राप्ति के प्रमाण स्वरूप सूची पर हस्ताक्षर करने चाहिए और उसे खाली थैले के साथ कर्मचारी को वापस कर देना चाहिए। स्पेशल बैग का वितरण सभी दिन होता है। ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा सकता है, महत्वपूर्ण है। भाई स्पेशल बैग का वितरण सभी दिन होता है, चाहे रविवार हो या अन्य सरकारी छुट्टी हो। वे आर्टिकल जिन पर कैंप लिखा है पोस्ट ऑफिस वे सभी आर्टिकल डिलीवर करेंगे। जिस पर भी क्या लिखा हुआ है, कैंप लिखा हुआ है, वे सभी आर्टिकल पोस्ट ऑफिस डिलीवरी करेगा। उन्हें चेक नहीं करेंगे कौन से व्यक्तिगत है या कौन से कार्यालय। ऐसे कैंप वाले आर्टिकल ट्रांजिट के दौरान रिडायरेक्ट भी नहीं होंगे, जैसा मैंने अभी आपको बताया भी था। वह उस पोस्ट टाउन में डिलीवर होंगे जो उस पर लिखा है, और जिन पर कैंप लिखा है वह कैंप में उन्हें रिडायरेक्ट नहीं किया जा सकता। ऐसे आर्टिकल जिनमें पोस्ट टाउन भी नहीं लिखा है और ना ही कैंप, ऐसे आर्टिकल कहाँ पर डिलीवरी होंगे, ये होंगे आपके हेडक्वार्टर में, जो उनका हेडक्वार्टर स्टेशन होता है वहाँ पर डिलीवर होंगे। Parcel, MO, insured article, VP और अन्य आर्टिकल जिन पर चार्ज ड्यू है उन्हें स्पेशल बैग में वितरण नहीं किया जाएगा तथा उनकी पोस्ट टाउन को संबोधित किया जाएगा। ये क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। जिन पर भी आपके डाक टिकट जो है उन पर ड्यू है, जो भी चार्ज ड्यू है उन्हें स्पेशल बैग में वितरण नहीं किया जाएगा तथा उनकी पोस्ट टाउन को संबोधित किया जाता है।
पार्सल के रूप में बुक किया गया कैंप बैग सतही मार्ग से भेजा जाएगा और 10 किलो वाले पार्सल पर देय डाक शुल्क लिया जाएगा। तो दोस्तों जो आपका कैंप बैग होता है उस पर कितना, कितने किलो तक भेज सकते हैं? 10 किलो तक भेजा सकता है। एग्जाम में आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। इस पर पंजीकरण चार्ज जो आपका रजिस्ट्रेशन फीस होती है वो सोलह रुपये का लगता है। इसमें आपका आकस्मिक शुल्क जो इंसिडेंटल चार्ज होता है। इंसिडेंटल चार्ज क्या होता है? जो भी आपका इसका सेपरेट जो स्पेशल अरेंजमेंट के लिए होता है वो क्या बोलते हैं? इंसिडेंटल चार्ज होता है जो सोलह रुपये है। तो कैम्प, कैम्प पार्सल बैग का इंसिडेंटल चार्ज कितना होता है? ये आपका इंसिडेंटल चार्ज सोलह रुपये। ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, एग्जाम में आया हुआ भी है। और अधिकतम वजन पहला तो दोस्तों आपका इंसिडेंटल चार्ज सोलह रुपये, अधिकतम वजन दस किलोग्राम और इसका चार्ज हमेशा दस किलोग्राम का ही लिया जाएगा, चाहे कैम्प बैग का वजन आठ किलो हो तो भी दस किलोग्राम का ही लिया जाएगा। ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। कैम्प बैग को किसी अन्य बैग में बुक नहीं करते, इसे अलग ही रखा जा सकता है। यदि कैम्प बैग को एयर पार्सल से भेज रहे हैं तो अलग चार्ज लगेगा, यह उसके वजन पर निर्भर करेगा। पंजीकरण फी अलग से लगेगी, जो इसकी रजिस्ट्रेशन फीस है वो भी अलग से लगेगी। और एयर पार्सल पर इंसिडेंटल चार्ज कितना है? छः रुपये। ये भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। और सिंपल पार्सल पर सोलह रुपये है। यदि कैम्प बैग को लेटर मेल से भेज रहे हैं तो उस पर सिर्फ रजिस्ट्रेशन फी लगी और कुछ नहीं। ये आपका वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि कैम्प बैग को लेटर मेल से भेज रहे हैं तो कौन सी फीस लगेगी? इसमें कोई भी आपके ना तो इंसिडेंटल चार्ज लगता है ना रजिस्ट्रेशन, इसमें सिर्फ क्या लगता है आपके रजिस्ट्रेशन फी, जो भी इसका पंजीकरण है, जो पंजीकरण पे रजिस्ट्रेशन फीस जितनी है वही लगेगी। कैम्प बैग पर सारे चार्ज सर्विस स्टाम्प में ही लगेंगे। ये क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। कैम्प बैग पर सारे चार्ज कौन से लगेंगे? सर्विस स्टाम्प पे, जो आपके सरकारी टिकट है उस पर। कैम्प बैग में दो लेवल होते हैं। कैम्प बैग में कितने लेवल होते हैं? दो। पहला होता है आपका एड्रेस लेवल और दूसरा होता है टैग लेवल, जिस पर एड्रेस का नेम और फुल एड्रेस होता है, टैग लेवल। कैम्प बैग को संडे हॉलीडे को भी बुक डिलीवर किया जा सकता है, जैसा मैंने अभी आपको बताया भी था। यदि कोई अधिकारी किसी टूर पर जा रहा है तो उसे इसकी पूरी जानकारी पोस्ट ऑफिस को देनी चाहिए। कब जा रहा है, किस गाड़ी से जा रहा है, वहाँ डाक पहुँच सकती है या नहीं आदि जानकारी देने पर ही कैम्प बैग की सुविधा मिलती है। अब दोस्तों आपके हाई ऑफिसर जो आपके होते हैं उन्हें अगर वो जा रहे हैं तो इसकी इन्फॉर्मेशन किसे देनी चाहिए? जैसे आपके प्रेसिडेंट है, आपके राष्ट्रपति है, उपराष्ट्रपति है और जो आपके मंत्री है, इसकी सूचना आपके इसको डीजी को देनी चाहिए जो आपके न्यू दिल्ली में है। और जो आपके गवर्नर होते हैं, राज्यपाल होते हैं, जैसे मध्य प्रदेश के गवर्नर है, सॉरी ये आपके कहाँ के दोस्तों, जो आंध्र प्रदेश के हैं, आंध्र प्रदेश के, तो इसकी जो आपके पीएमजी हैदराबाद के, वहाँ के पीएमजी को इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी कि कौन साहब कहीं यात्रा पे जा रहे हैं। और जो आपके यदि डीजी हो यानी डायरेक्टर जनरल, तो इसकी सूचना आपके ऑल हेड ऑफ सर्किल जो आपके सीपीएमजी होते हैं उनको पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। यदि डायरेक्टर जनरल यात्रा पे हो, टूर पर हो, तो हेड सारे हेड ऑफ सर्किल, और यदि गवर्नर हो तो पीएमजी, और यदि भी राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति हो तो डीजी। सेक्स। अब दोस्तों हमारा सेकंड जो आपका टॉपिक है, पहला टॉपिक हमने कंप्लीट कर लिया जो आपके ऑफिशियल आर्टिकल होते हैं, और आपका ये लास्ट टॉपिक है gds to mts exam का। मैंने आपके सारे टॉपिक कंप्लीट करा दिए और जिसके भी इतने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं वो सारे एग्जामों में पहले में आए हुए वो भी आपको सोल्व करा दिए, ताकि यदि एग्जाम में दोबारा क्वेश्चन रिपीट हो तो गलत नहीं हो। तो हमारा टॉपिक है प्रोहिबिटेड आर्टिकल्स यानी प्रतिबंधित वस्तुएं, कौन कौन सी वस्तु भेजने पर प्रतिबंध है। ये आपके कौन से सेक्शन में आता है? सेक्शन फोर्थ में आता है। ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। अंतर्देशीय डाक द्वारा निम्नलिखित डाक वस्तु को ट्रांजैक्शन निषेध है। उस समय लागू किसी अधिनियम में उल्लंघन में भेजी गई कोई वस्तु, यानी उस समय जो भी अधिनियम लागू है यदि उसके हम अपोजिट कोई वस्तु भेज रहे हैं या उल्लंघन में कोई वस्तु भेज रही है तो वो भी नहीं भेज सकते। कोई भी अश्लील पत्थर, विस्फोटक सामग्री, धमकी भरे पत्थर, अपमानजनक पत्थर आप नहीं भेज सकते। कोई भी पत्र, पोस्ट कार्ड, दोस्तों ऐसे टॉपिक होते हैं उनमें थ्योरेटिकल क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में। अखबार, पैकेट या पार्सल जिस पर या उसके कवर पर अशोभनीय, अश्लील, देशद्रोही, अपमानजनक, धमकी देने वाले या छोर आपत्तिजनक प्रकृति कोई शब्द, निशान या डिजाइन हो। कोई भी विस्फोटक, ज्वलनशील, खतरनाक, गंदा, हानिकारक पदार्थ, ऐसी वस्तुएं हम नहीं बेच सकते। दोस्तों ये महत्वपूर्ण एग्जाम में पूछा भी गया है। पेट्रोलियम नियमावली उन्नीस सौ सैंतीस की प्रश्न सूची में बताए गए तरीके से जब किसी तरल पदार्थ का फ्लैश बिंदु कितने 200 एफ से कम होता है तो वह ज्वलनशील पदार्थ माना जा सकता है। तो क्वेश्चन आपको एग्जाम में दो तरीके से पूछा जा सकता है। पेट्रोल नियमावली जो आपकी ये पेट्रोलियम नियमावली है कौन सी, आपको उन्नीस सौ सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस, चालीस भी दे सकते हैं, एक पूछी जा सकती है एग्जाम में, आपको उन्नीस सौ सैंतीस याद रखना है। इसके अनुसार बताए गए तरीके से जब किसी तरल पदार्थ का कितना होना चाहिए, 200 डिग्री एफ से कम होता है तो ज्वलनशील पदार्थ माना जा सकता है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और जो स्पिरिट होता है उसका फ्लैश बिंदु ये आपका नब्बे डिग्री एफ या उससे कम होता है, या जिसकी तीव्रता लगभग साठ डिग्री से अधिक प्रमाणित हो। वो तारपीन और उसके उत्पाद और लिथोग्राफिक वर्निश सहित सभी प्रकार के वर्निश को ज्वलनशील शब्द पदार्थों में अंतर्गत माना जा सकता है। इनमें से आपके दो क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में।
कोई भी धारदार उपकरण ठीक से सुरक्षित नहीं होना। डाक वस्तु के पैकेट पर कवर बांधने के लिए पिन का उपयोग नहीं किया जाना, जो ऑल पिन होती है उसका उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो भी आर्टिकल होते हैं उसको डिस्पैच करते टाइम, बुकिंग करते टाइम किसी कर्मचारी को इसमें चोट आ सकती है। कोई भी जीवित प्राणी या अन्य वस्तु जो हानिकारक हो या डाक द्वारा ट्रांजिट के दौरान डाक वस्तु को या अन्य किसी अधिकारी या पोस्ट ऑफिस को हानि पहुंचाती है। टिकट, पुस्तक या लॉटरी से संबंधित विज्ञापन या प्रस्ताव कोई अन्य वस्तु लॉटरी से संबंधित हो जिसमें लोगों की लॉटरी में हिस्सा लेने के लिए प्रेरित करे, यानी ऐसी कोई लॉटरी वॉटरी नहीं होनी चाहिए जो किसी को लालच भरी हो। सरकार द्वारा आयोजित या प्राधिकृत लॉटरी पर यह निषेध लागू नहीं होगा, लेकिन सरकार द्वारा कोई आयोजित या प्राधिकृत लॉटरी है उस पर यह नियम लागू नहीं होगा। जिन समाचार पत्रों पर जिनके संबंध में प्रेस और पुस्तक पंजीकरण अधिनियम अठारह सौ सड़सठ में निर्धारित नियमों के बाद में संशोधित का पालन नहीं किया गया हो, ये भी नहीं है। वस्तुएं जिन पर पते की साइड अलग अलग निशान हो या एक से ज़्यादा एड्रेस लिखे हो। अब है आपके स्थानीय निषेध कौन कौन से, लोकल। नीचे उल्लिखित वस्तु का अंतर्देशीय डाक द्वारा प्रसारण प्रसारण निषेध है। भारत में दो स्थानों के बीच जो आपके अफीम, मार्फिया, कोका पत्तियां, भारतीय भांग, चरस गांजा और भारतीय भांग का उर्ग, टिंचर, कोकीन, उससे जुड़ी दवाएं है, ये भी सब क्या है, निषेध है। मान्यता प्राप्त दवाइयों को अधिनियम उन्नीस सौ तीस द्वारा छूट दी गई है। क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा सकता है, किस अधिनियम द्वारा मान्यता प्राप्त दवाइयों को छूट दी गई है, उन्नीस सौ तीस। सरकारी दवाइयाँ जो चरस गांजे आदि से बनी हुई हैं उनको सिर्फ पार्सल द्वारा पोस्ट किया जा सकता है। किसके द्वारा? सिर्फ पार्सल द्वारा आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। पार्सल के साथ कंसाइनी और कंसाइनर के नाम, पदनाम, सामग्री डिटेल करते हुए एक घोषणा पत्र संलग्न किया जाएगा। अफीम, मार्पिया, कोका की पत्तियां, भांग, कोकीन, इनकी संबंधित दवाएं उन्हें रखने व बेचने के लिए लाइसेंस प्राप्त किसी भी रसायन द्वारा निम्नलिखित शर्तों के तहत डाक द्वारा भेजी जा सकती है। आप ये सब भेज तो सकते हो, लेकिन इसके लिए क्या होना चाहिए, लाइसेंस होनी चाहिए और निम्न शर्तें भी होनी चाहिए। ये सभी पार्सल डाक द्वारा भेजे जाते हैं और इनका बीमा किया जाता है। दोस्तों आप पार्सल तो कर रही हो, इसके साथ इनका बीमा भी आवश्यक है। जिस राज्य में सामान जाना है वहाँ कुछ निषेध नहीं हो, यानी जिस राज्य में आप भेज रहे हो वहाँ जो भी नियम है उन वस्तुओं के प्रति उनके अनुकूल होने चाहिए। सभी आपके जो भी आर्टिकल है उनमें सामान है वो उनके अनुकूल होने चाहिए। प्रत्येक पार्सल जिसमें ऊपर बताई गई दवा हो उसमें निर्मित वस्तु हो, साथ एक घोषणा पत्र भी हो इसमें क्या क्या है, जिनमें प्रेषक और प्राप्तकर्ता के नाम विस्तार सहित पार्सल की अंतर्वस्तु, पारेषण के लिए अनुमति पत्र की संख्या और तारीख, लाइसेंस संख्या, अन्य कोई वितरण आवश्यकता हो दिए गए हो।
अब आपके हानिकारक वस्तुओं के मामले में की जाने वाली कार्यवाही, ट्रीटमेंट ऑफ इंजरीज आर्टिकल। किसी भी मामले में किसी डाक वस्तु के बारे में पोस्टमास्टर को शंका हो या कर्मचारियों को उससे नुकसान पहुंचता हो तो पोस्टमास्टर को निर्देश है कि ऐसी डाक वस्तु को रोक ले तथा सर्किल अध्यक्ष को सूचित करे। यह गड़बड़ी प्रेषक डाकघर में हो तो उस वस्तु को तो तत्काल प्रेषक को लौटा देना चाहिए, जो भी वह इसको बुक कराने आता है उसको लौटा देनी चाहिए। निषिद्ध और शुल्कदेय वस्तु में की जाने वाली कार्रवाई, ट्रीटमेंट ऑफ प्रोहिबिटेड या जो आपके डिसेबल आर्टिकल, डाउटेबल आर्टिकल। कोई डाक वस्तु जिसमें ऐसी चीज़ें हो जिसका आयात किया जा रहा हो या उस समय लागू किसी अधिनियम का उल्लंघन करके डाक भेजी जा रही है तो उन्हें प्रेषक को वापस कर दिया जाएगा। यदि केवल शंका हो तो उन पर संदेश हास्पद डाउटफुल लिखकर गंतव्य डाकघर को भेज दिया जाएगा, जहां से पाने वाले सामने खोला जाएगा। ये क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। आयात की गई वस्तुएं जिनमें सिक्के, बुलियन, कीमती पत्र, ज्वेलरी और अन्य वस्तुएं हो जिन पर सीमा शुल्क लगता हो, उन्हें डाक द्वारा तब तक नहीं भेजा जाएगा जब तक कि उन पर दिया जाने वाला सीमा शुल्क अदा न कर दिया जाता हो। ऐसी डाक वस्तुएं जिन पर शांति और कानून के विरुद्ध कोई बात लिखी हो, यानी ऐसी कोई भी डाक वस्तुएं जिनके ऊपर कुछ ऐसी चीज़ें लिखी हुई हो जो हमारे पोस्ट ऑफिस के नियम है उनके अनुकूल नहीं हो, जो किसी शांति और कानून के विरुद्ध हो, कोई राजनीतिक मुद्दे पर हो, ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। ऐसी वस्तुएं जिनमें पत्ते की तरफ कुछ लिखा लिखा हो, छपा हो, अंकित हो, कुछ संलग्न हो, ऐसी चीज़ें भी नहीं होनी चाहिए। ऐसे आर्टिकल पर वही चीज़ें होनी चाहिए जो डिपार्टमेंट के जो आपके कानून है उनके अनुकूल ही चीज़ें होनी चाहिए, वही डाक द्वारा भेजी जा सकती है। तो दोस्तों ये थ्योरी हमारी कंप्लीट हो चुकी है आपके दोनों टॉपिक की। अब इसके जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनते हैं वो भी हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा पहला है 105 question, official postal article PO guide part first के किस अनुभाग के अंतर्गत आते हैं? ए ऑप्शन अनुभाग फर्स्ट, अनुभाग टू, अनुभाग थर्ड, अनुभाग फोर्थ। तो इसमें आपका सी ऑप्शन आएगा, सी ऑप्शन अनुभाग थर्ड। क्वेश्चन नंबर 106 आपका official postal article post office के किस नियम में दिए गए हैं? ए एक सौ पचानवे, बी एक सौ छियानवे, सी एक सौ सत्तानवे, डी एक सौ अठानवे। तो इसमें आपका सी ऑप्शन आएगा डी एक सौ अठानवे, वन नाइन्टी एट। क्वेश्चन नंबर आपका 107 है, वह ऑफिशियल आर्टिकल जिन्हें किसी सरकारी विभाग द्वारा सर्विस स्टाम्प लगाकर भेजा जा सकता है उस पर क्या लिखना आवश्यक है? यह महत्वपूर्ण एग्जाम में पूछा जा सकता है आपको। O I G S, B O G I S, C O S I G, D O N S G. तो इसमें आपका सही ऑप्शन आएगा O I G S A option.
क्वेश्चन नंबर हमारा 108 है, जो कोई भी व्यक्ति ओ आई जी एस लिखा आर्टिकल भेज रहा है, जैसे हेड ऑफ क्लर्क, सुपरिटेंडेंट या अन्य ऑफिसर जिसकी डिस्पैच की ड्यूटी है, उसको अपनी स्टाम्प और साइन कहाँ करने होते हैं? A lower right hand corner, B lower left hand corner, C upper right hand corner, D है आपका अपर लेफ्ट हैंड कॉर्नर। तो इसमें आएगा आपका lower left hand corner, lower left hand corner, B option. Question number हमारा 109 है, कौन से आर्टिकल पर ओ आई जी एस लिखने की आवश्यकता नहीं होती? Service registry, service parcel, C service packet, D service post card, D option. Official unpaid post card, letter card, letter और पैकेट पर क्या चार्ज रहेगा? यानी जो भी आपके अनपेड पोस्ट कार्ड है उन पर क्या चार्ज रहेगा? डबल डिफिशियंसी नहीं, सिंगल डिफिशियंसी, तो आपका बी ऑप्शन आएगा। क्वेश्चन नंबर 111 है, किस ऑफिशियल पोस्टल आर्टिकल पर प्रीपेमेंट ऑफ पोस्टेज आवश्यक है? ये क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, आपको पहले भी पूछा गया है। A letter, B parcel, C Indian letter, D है पोस्ट कार्ड। तो इसमें आपका सही ऑप्शन आएगा पार्सल। प्रीपेमेंट ऑफ पोस्टेज आवश्यक है पार्सल पर। ओ आई जी एस का विस्तारित रूप है ऑन इंडिया गवर्नमेंट सर्विस। कौन से ऑफिस में आपका यह आएगा? आपका C, on India government service. B option में आपके इंडिया की जगह इंडियन है, इसलिए ये नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर 113 है, ऑफिशियल आर्टिकल पर होना आवश्यक है क्या? ओ आई जी एस आवश्यक है, सर्विस स्टाम्प भी जरूरी है और ऑफिशियल डेजिग्नेशन की मोहर भी। तो इसमें आपका सही ऑप्शन आएगा डी, सभी। क्वेश्चन नंबर 114 है हमारा, पोस्ट ऑफिस किस तरह के ऑफिशियल आर्टिकल लेने के लिए मना कर सकता है? जिन आर्टिकल पर सर्विस स्टाम्प लगे हुए हो ये भी गलत है, जिन आर्टिकल पर ओ आई जी एस लिखा हो ये भी गलत है। सी है ऑप्शन एक व बी दोनों हो परंतु सरेंडर सेंडर के साइन नहीं हो, नहीं कोई डेजिग्नेशन हो, तो सी ऑप्शन आएगा इसमें आपका। यदि उच्च अधिकारी, राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री यात्रा पर न होकर अपने हेडक्वार्टर पर हो तो आर्टिकल डिलीवरी होंगे कैम्प बैग द्वारा, स्पेशल बैग द्वारा, सी सामान्य तरीके से, टी इनमें से कौन नहीं। इसमें आपका सी ऑप्शन आएगा, सी सामान्य तरीके से। यदि किसी क्वेश्चन नंबर 116 है, यदि किसी कैम्प बैग में रजिस्टर्ड आर्टिकल है तो रजिस्टर्ड आर्टिकल डिलीवरी करने के बाद बैग के साथ लौटाई जाती है। Main list, registered list, intimation slip, इनमें से कोई नहीं, तो ऑप्शन आएगा आपका B registered list. Special bag delivery होते हैं रविवार का दिन, सरकारी छुट्टी के दिन, सी सामान्य दिनों में, डी जो आपके सभी दिन, इसमें सी ऑप्शन आएगा आपका, ये आपके सभी दिन होते हैं तो डी ऑप्शन। स्पेशल बैग आपके जो कैम्प बैग होते हैं सभी दिन आपके डिलीवरी होते हैं, चाहे संडे हो या गवर्नमेंट हॉलीडे हो। ऐसे आर्टिकल जिन पर पोस्ट टाउन लिखा हो तो पोस्ट टाउन में डिलीवरी होगी, यदि कैंप लिखा हो तो कैंप में डिलीवरी होंगे। यदि किसी आर्टिकल पर कुछ भी लिखा पोस्ट टाउन कैंप में नहीं हो तो कहाँ पर डिलीवरी होंगे? ये होंगे आपके दोस्तों हेडक्वार्टर के स्टेशन पर। सी ऑप्शन आएगा आपका 118 में।
क्वेश्चन नंबर हमारा एक सौ उन्नीस है, पार्सल कैम बैग का अधिकतम वजन हो सकता है। ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में आया हुआ है, इसलिए दोबारा भी आ सकता है। तो इसमें आपका सही ऑप्शन आएगा बी, दस किलोग्राम। क्वेश्चन नंबर एक सौ दस है, यदि पार्सल कैम बैग को सरफेस से भेजा जाए तो उस पर चार्ज लिया जाएगा। तो ए ऑप्शन आएगा आपके दस किलोग्राम के बराबर, बी बीस किलोग्राम के बराबर, सी पैंतीस किलोग्राम, डी तीस किलोग्राम। तो सी ऑप्शन आएगा आपके ए दस किलोग्राम के बराबर। चाहे इसका वजन नौ किलोग्राम हो तो भी दस किलोग्राम के बराबर ही इसका चार्ज लिया जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्कीस है, कैम बैग पर इंसिडेंटल चार्ज कितना होता है? तो इस पे ऑप्शन आएगा आपका ए एक सौ इक्कीस में क्या आएगा, ए सोलह रुपये। एक सौ बाईस क्वेश्चन है, एयर पार्सल पर कैम बैग के लिए इंसिडेंटल चार्ज कितना है? एयर पार्सल पर आपका छः रुपये, बी ऑप्शन। एक सौ तेईस नंबर क्वेश्चन है, यदि कैम बैग को लेटर मेल के तौर पर बुक कर रहे हैं तो क्या क्या चार्ज लगेंगे? ए सिर्फ registration fees, B incidental charge, A B दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका सही ऑप्शन आएगा ए। यदि आप इसे लेटर मेल के तौर पर बुक कर रहे हैं तो इसमें सिर्फ आपका रजिस्ट्रेशन फीस ही लगेगी। एक सौ चौबीस क्वेश्चन है, सभी charge registration fees, incidental charge, air parcel और सरफेस पार्सल के देय होंगे केस में, सर्विस स्टाम्प में, सामान्य टिकट, सभी तरीकों से। ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो ये सर्विस स्टाम्प से सी ऑप्शन आएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ पच्चीस हमारा, कैम बैग पर कितने लेवल होते हैं? इसमें दो लेवल होते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, कैम बैग पर कौन से लेवल होंगे? एड्रेस लेवल, टैग लेवल। तो ये दोनों लेवल होंगे, दो बैग होंगे, दो लेवल होंगे, और कौन से? एड्रेस लेवल और टैग लेवल, सी ऑप्शन आएगा। एक सौ सत्ताईस क्वेश्चन हमारा, टैग लेवल पर पोस्टेड स्टाम्प किस ओर लगानी चाहिए? ये दोस्तों जो सभी में लगते हैं आपके राइट हैंड अपर कॉर्नर पर, ए ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेंटी एट है, यदि देश के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या उनके मंत्री यात्रा पर हो तो इसकी जानकारी किसे देनी चाहिए? यदि देश के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति उनके मंत्री हो तो इसकी जानकारी हमें किसको देनी चाहिए? ये भी आपको क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। तो इसमें आपका आएगा सी सी ऑप्शन डीजी। और यदि आपके डीजी हो तो जो आपके सर्किल अध्यक्ष है सभी को सीपीएमजी, लेकिन इसमें आपका ऑप्शन आएगा सी। एक सौ उनतीस क्वेश्चन है, यदि किसी राज्य का राज्यपाल यात्रा पर हो तो इसकी जानकारी किसे देनी होगी? या आपको पीएमजी को, डी। यदि राज्यपाल यात्रा पर है तो इसकी जानकारी पीएमजी को, और यदि आपके डीजी यात्रा पर है तो सीपीएमजी को। यदि किसी मंत्री के रास्ते में यात्रा में कोई चेंजिंग होता है तो इसकी जानकारी किसे देनी होगी? या आपके लोकल सुप्रिटेंडेंट या आरएमएस के सुप्रिटेंडेंट। तो इसमें आपको ऑप्शन आएगा सी, दोनों को। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतीस हमारा, कैंप आर्टिकल स्पेशल बैग और कैंप बैग पोस्टल आर्टिकल किस नियम में है? ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, महत्वपूर्ण है। ए ऑप्शन आएगा आपके दो सौ पाँच।
क्वेश्चन नंबर एक सौ बत्तीस हमारा prohibited article post office guide part first के किस अनुभाग में दिए गए हैं? ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो इसमें आपका आएगा डी ऑप्शन। एक सौ तैंतीस क्वेश्चन हमारा, भारत के दो स्थायी स्थानों के बीच चरस, गांजा, अफीम और उनमें से बनी दवाइयों को सरकार ने दिशा निर्देश अनुसार भेजा जा सकता है। ये क्वेश्चन आपको दोस्तों पार्सल और इंश्योर द्वारा बी ऑप्शन आएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर हमारा वन थर्टी फोर, भारत में दो स्थानों के बीच चरस, गांजा, अफीम और उनसे बनी वस्तु दवाइयों को भेजा जा सकता है सरकारी के दिशा निर्देशानुसार, बी ऑप्शन आएगा। ऐसी वस्तुएं जिस पर स्टाम्प लगा हो, अब चलन से बाहर हो, अन्य कोई मिलता जुलता डुप्लीकेट स्टाम्प हो तो उस वस्तु के साथ क्या व्यवहार किया जाएगा? A send to R L O, B return to sender, C दुगना चार्ज लगेगा, इनमें से कुछ नहीं हो। इसमें सही ऑप्शन आएगा आपका सेंड टू आर एल ओ। ये क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो दोस्तों ये हमारी दोनों क्लास कंप्लीट हो गई है, यानी आपके po guide part-1 खत्म हो चुकी है आपके MTS के एग्जाम के लिए। अब हम सोल्व करेंगे आपके volume5, जो आपकी अगले दिन से आपकी नई क्लास होगी, volume5 की पहली क्लास होगी और उसके महत्वपूर्ण क्वेश्चन भी होंगे थ्योरी के साथ। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में आपके नए टॉपिक के साथ। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब।